जय राम, जय छत्तीसगढ़। आज हम आप लोगों को सीरीज़ के बारे में बताएंगे और ऐसे तो मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों ने अनेक प्रकार के औषधि पौधे के बारे में जानकारी प्राप्त की हो और आज हम बताएंगे इस सीरीज़ के बारे में। सीरीज़ की तीन चार प्रजाति होती है, लाल फूल वाली, सफ़ेद फूल वाली, काला फूल वाला, ऐसे तीन चार प्रकार की प्रजातियां मानी जाती है, लेकिन असली वाला यही है। मैं आज इसका ओरिजिनल औषधि प्रयोग आप लोगों को बताऊंगा जिससे कि आपको भला हो सके। यह पूरे भारतवर्ष में आसानी के साथ सब जगह मिलती है। और आज मैं जो प्रयोग विधि बता रहा हूँ वह शास्त्र सम्मत और आदिवासियों द्वारा जो प्रमाणित औषधि प्रयोग है इनका, उसको मैं पूर्ण रूप से आपको बताऊंगा, जो झूठा नहीं है, जो पूर्ण रूप से सत्य है और जो प्रमाणित है, वही औषधि आप लोगों को बता रहा हूँ। इसको नज़रअंदाज ना करिएगा और आपको यकीन ना हो तो इस औषधि खुद आप प्रयोग करना, उसके बाद इसका चमत्कार चमत्कार को नमस्कार करना। तो सबसे पहले हम देखते हैं, किसी भी समय किसी भी व्यक्ति को सर्प ने काट लेता हो, काल सर्प ने, तो सबसे पहले आप रोगी को क्या चिकित्सा करना है, शिरीष की छाल, जड़, पत्ता और इसका छोटा जो पतली वाली जो जड़ होती है वो, और इसका बीज निकालना है। और इस सारी चीज़ों को गौ माता के मूत्र में पत्थर से पीस करके जिसको सर्प ने काटा हो उसके जगह पर लेपन करने से सर्प का विष उतरता है और उसको पिला दीजिए, इससे तुरंत सर्प का विष उतरता है, इसमें किसी प्रकार संदेह नहीं। ये पहला प्रयोग हो गया। अब मैं इनकी और दूसरी प्रयोग बता रहा हूँ। सीरस के पत्तों के रस निकाल करके जो सहजान होते हैं, जिसको मुनगा बोलते हैं छत्तीसगढ़ में, उसका बीज को सात बार भावना देना है। पहला भावना देकर रस से उसको सुखा दीजिए। इसी तरह सात बार भावना दे करके जिस व्यक्ति को सर्प ने काटा है उस व्यक्ति को सुंघाने से और उसको खिलाने से, अवंजन करने से जो सर्प का विष है वो तुरंत उतरता है, इसमें किसी प्रकार संदेह नहीं। यह भी परीक्षित आजमाई हुई औषधि है यह शिरीष। और इसकी जो बक्कल निकला होता है काला काला जो छाल, उसको कूट पीस करके हर रोज खाने से एक वर्ष खा दिया जाए तो काल सर्प तक्षक रूपी नाग भी काटेगा तो उसकी मृत्यु नहीं होती। यह पूर्ण से सभी अनुभूत चीज़ें हैं, तो इसका प्रयोग करके आप लाभ ले लेना। मैं आप लोगों को इस तरह से आप लोगों को बताता हूं और बताता रहूँगा। और अगली कड़ी में हम आप लोगों को बताते हैं सर सर्प विष में शिरीष के पेड़ की छाल, शिरीष की जड़ की छाल, शिरीष के बीज और शिरीष के फूल, इनको पाँच पाँच ग्राम लेकर के पीस लीजिए और एक एक चम्मच गौ माता के मूत्र के साथ दिन में तीन चार बार पिलाने से कैसा भी सर्प का विष हो उसको यह पूर्ण रूप से ठीक करती है। यह भी एक चमत्कारी प्रयोग है। दूसरा प्रयोग इसका और है, शिरीष की साल जो पेड़ में काली काली रहती है उसको निकाल लीजिए और निकाल करके इसका चूना बना करके आप साठी चावल के धोवन के साथ दिन इसको आठ ग्राम की मात्रा में एक वर्ष तक के खाने मात्र से कैसा भी आपका जहरीला जानवर आपको काट दे, चाहे वो स्थावर जंगम हो, विष हो, चाहे कृत्रिम हो, चाहे कोई किसी भी प्रकार का विष हो, उस विष को ख़त्म कर देता है आपको बिना कुछ के। यह इसका प्रयोग हमने खुद किया है और ये अनुभूत है। तो इस तरह से बंधुगण आप इसका प्रयोग करके आप लाभ लीजिए। और इसका एक और प्रयोग है विष में सीरस के पत्तों का रस और सफ़ेद मिर्च को पी, पीस कर मिला करके मसल कर सुखा लीजिए और सात दिन तक के सात बार इसका भावना दे करके सुखा करके इसको शीशी में भर करके आप रख लीजिए। और रखने के बाद जिस व्यक्ति को सर्प ने काटा है उसको नस से ले देने से, पिलाने से, आंखों में मंजन करने से सर्प विष उतर जाता है। यह पूर्ण रूप से आजमाई हुई परीक्षित प्रयोग है। और जिस किसी को मेंढक ने काट लिया हो तो सीरज के बीज को थूहर के दूध में पीस कर लेपन करने से मेंढक का विष भी पूर्ण रूप से उतर जाता है। किसी भी सर्प विष को उतारने की इसमें अद्भुत गुण क्षमता।